सुख संपत्ति, यश और संतान प्राप्ति के लिए मंगलवार का व्रत रखना शुभ माना जाता है। हनुमान जी से जुड़ी मंगलवार व्रत कथा का पाठ करके इस उपवास को पूरी श्रद्धा के साथ पूर्ण करना चाहिए, लाभ प्राप्त होता है। तो आज हम सभी मंगलवार व्रत की कथा सुनेंगे इस वीडियो में। जी हाँ, स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube चैनल JIWAN JINE KI KLA में। प्रेम से बोलिए हनुमंत लला की जय। आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। आज जिनका भी जन्मदिन है उन सभी को। आइए आज मंगलवार व्रत कथा सुनते हैं हम सभी। प्राचीन समय की बात है, किसी नगर में एक ब्राह्मण दंपति रहते थे। उनके कोई संतान न होने के कारण वो बहुत दुखी रहते थे। हर मंगलवार ब्राह्मण वन में हनुमान जी की पूजा करने जाया करते थे। वह पूजा करके बजरंग बली से एक पुत्र की कामना किया करते थे। उनकी पत्नी भी पुत्र की प्राप्ति के लिए मंगलवार का व्रत करती थीं। वह मंगलवार के दिन व्रत के अंत में हनुमान जी को भोग लगा करके ही भोजन किया करती थीं। एक बार व्रत के दिन ब्राह्मणी ने भोजन नहीं बनाया और ना ही हनुमान जी को भोग लगाया। क्यों? क्योंकि वो बना नहीं सकी। बनाना चाहती थी बट बना नहीं सकी किसी कारणवश। तब उन्होंने प्रण किया कि वह अगले मंगलवार को हनुमान जी को भोग लगा करके ही भोजन करेंगी। वह भूखी प्यासी छः दिन तक पड़ी रहीं। मंगलवार के दिन वो बेहोश हो गईं। हनुमान जी उनकी श्रद्धा और भक्ति देखकर बहुत प्रसन्न हुए। उन्होंने आशीर्वाद स्वरूप ब्राह्मणी को एक पुत्र दिया और कहा कि यह तुम्हारा बहुत सेवा करने वाला पुत्र होगा। बालक को पाकर के ब्राह्मणी बहुत खुश हुई। उनके बालक का नाम मंगल रखा गया। कुछ समय के बाद जब ब्राह्मण घर आए तो बालक को देख करके पूछा कि यह कौन है। पत्नी बोली कि मंगलवार व्रत से प्रसन्न होकर के हनुमान जी ने उसे यह बालक दिया है। यह सुन करके ब्राह्मण को अपनी पत्नी की बात पर विश्वास नहीं हुआ। एक दिन मौका पाकर ब्राह्मण ने बालक को कुएं में गिरा दिया। घर पर लौटने पर ब्राह्मणी ने पूछा कि मंगल कहाँ है। तभी पीछे से मंगल मुस्कुरा करके आ गया। उसे वापस देखकर ब्राह्मण चौंक गया। उसी रात को बजरंग बली ने ब्राह्मण को सपने में दर्शन दिए और बताया कि यह पुत्र उन्होंने ही उसे दिया है। सच जानकर ब्राह्मण बहुत खुश हुआ। उसके बाद से ब्राह्मण दंपति नियमित रूप से मंगलवार व्रत रखने लगे। मंगलवार का व्रत रखने वाले मनुष्य पर हनुमान जी की अपार कृपा होती है और साथ ही साथ हनुमान चालीसा का पाठ करने वालों पर हनुमान जी की अनुकंपा होती है, कृपा होती है। तो ये कथा सुनने के साथ साथ आप इसी चैनल पर हनुमान चालीसा का पाठ भी श्रवण कर सकते हैं, जिससे सभी प्रकार की बाधाएं दूर हो जाती हैं। तो प्रेम से बोलिए एक बार हनुमंत लला की जय। ऐसी ही नई वीडियो हम इस चैनल के माध्यम से लेकर के आते रहते हैं। नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट कर दीजिए ताकि अन्य लोगों तक पहुंच जाए। फिलहाल आज के इस वीडियो को इतना ही रखते हैं, विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से। जुड़ेंगे नई वीडियो में, तब तक आप सभी खुश रहें, आनंदित रहें, प्रेम से बोलें हर हर महादेव।